Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Kamala Markandaya के novel nectar in a sieve के बारे में। Kamala Markandaya एक इंडियन नॉवेलिस्ट थी जिनका जन्म 1 जनवरी 1924 में मैसूर में हुआ था। इनका उपनाम कमला पूर्णैया और मैरिड नेम कमला टेलर था और इन्हें इंग्लिश में लिखने वाले मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंडियन नॉवेलिस्ट्स में से एक माना गया है। इन्होंने मद्रास यूनिवर्सिटी में पढ़ाई की और फिर वो लंदन चली गई और वहीं 80 साल की उम्र में 16 मई 2004 में इनकी डेथ हो गई। Nectar in a Sieve, जिसकी मीनिंग हुई एक चलनी में अमृत, ये नोवेल 1954 में पब्लिश हुआ था। इस बुक की सेटिंग उस समय की है जब इंडिया में शहरी विकास यानी अर्बन डेवलपमेंट बहुत तेजी से हो रहा था और ये गांव के एक चौधरी की बेटी की कहानी है जिसकी 12 साल की उम्र में एक गरीब किसान से शादी करा दी गई थी और ये स्टोरी फर्स्ट पर्सन में रुक्मणी द्वारा सुनाई जा रही है। अगर बात करें टाइटल की तो ये टाइटल सैमुअल टेलर कॉलरिज की 1825 की पोयम वर्क विदाउट होप से लिया गया है। एक बार कैरेक्टर्स देख लेते हैं ताकि आगे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं हो। तो सबसे पहले है रुक्मणी, जिसकी 14 साल की उम्र में नाथन नाम के किसान से शादी करा दी गई। इनकी बेटी होती है ईरा। इसके बाद एक डॉक्टर जो कि इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है जिसका नाम डॉक्टर केनिंगटन है और इसे केनी कहा गया है। इसके बाद रुक्मणी के छह बेटे होते हैं। पहला अर्जुन, दूसरा थाम्बी, तीसरा मुरुगन, चौथा राजा, पांचवा सेल्वम और छठा कुटी। अगला कैरेक्टर है कुंथी जो कि रुक्मणी की पड़ोसन थी। पुली 9 साल का कोढ़ से ग्रस्त एक लड़का जो शहर में रुक्मणी और नाथन की मदद करता है। और आखिरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है अम्मू जो कि मुरुगन द्वारा छोड़ी गई उसकी वाइफ थी। तो चलिए अब जानते हैं कहानी के बारे में। रुक्मणी जो अब एक बूढ़ी औरत है, अपनी बीती जिंदगी के बारे में सोचती है। गांव के हेडमैन की पढ़ी लिखी सबसे छोटी बेटी।
उससे बड़ी बहनों का तो बहुत सारा दहेज दे देकर अमीर घरानों में शादी करा दी गई, पर इतना दहेज दे देकर माँ बाप की कमर टूट गई और अब उनके पास न पैसे बचे थे ना ही वैसा रुतबा। मजबूरी में उन्हें अपनी छोटी बेटी की शादी एक गरीब किसान नाथन से करनी पड़ी। तब रुक्मणी मात्र 12 साल की थी। नाथन भी एक अच्छा आदमी था। वो उसे प्यार से और रिस्पेक्ट के साथ ट्रीट करता, जबकि रुक्मणी अपनी नई जिंदगी के तौर तरीके सीख ही रही थी। एक साल के अंदर ही उनकी एक प्यारी सी बेटी हो गई ईरा, और उस साल फसल भी बहुत अच्छी हुई। पर अगले छह सालों तक रुक्मणी को कोई बच्चा नहीं हुआ। इस बात से दुखी रुक्मणी कि वो नाथन को एक बेटा नहीं दे सकती, अपनी बीमार माँ से मिलने जाती है और वहां उसकी मुलाकात एक फॉरेन डॉक्टर केनी से होती है। केनी रुक्मणी की इनफर्टिलिटी का ट्रीटमेंट करता है बिना नाथन को इस बात की कोई खबर लगे। और फिर एक के बाद एक रुक्मणी को पांच बेटे हुए। अब चूंकि वे लोग गरीब थे तो हर बच्चे के पैदा होने के साथ खाने के लाले पड़ने लगे और अब गांव में एक चमड़े का कारखाना भी खुल गया। तो गांव वालों की लाइफ में और भी कई अनप्लेजेंट चेंजेस आए। रुक्मणी के दो बड़े बेटे वहीं काम करने लगे, अर्जुन और थाम्बी, और इससे परिवार की बहुत मदद होती। लेकिन फिर लेबर स्ट्राइक लीड करने के कारण उन्हें काम से निकाल दिया गया। फिर जिस साल उन लोगों ने ईरा की शादी के लिए अच्छा खासा इंतजाम किया था, मानसून की बारिश ने उसी साल सारी फसल नष्ट कर दी। रुक्मणी ने तब अपनी सारी सेविंग से परिवार के लिए खाने का इंतजाम किया। फिर ईरा के पति ने ईरा को वापस भेज दिया क्योंकि ईरा बच्चे नहीं पैदा कर पा रही थी। तो रुक्मणी एक बार फिर बिना अपने पति को बताए केनी की मदद लेती है कि वो ईरा को कंसीव करने में मदद करे, लेकिन उसके ट्रीटमेंट में अब बहुत देरी हो चुकी थी क्योंकि ईरा के पति ने दूसरी शादी कर ली। फिर कुछ दिनों बाद रुक्मणी फिर से प्रेग्नेंट होती है और अपने आखिरी बेटे कुटी को जन्म देती है।
कुटी का ख्याल रखने से इरा अपने दुख और डिप्रेशन से बाहर आ पाती है, पर उस साल सूखा पड़ता है और परिवार एक बार फिर से भूखा रहने को मजबूर हो जाता है और वे अपनी जमीन और कई चीजें बेच देते हैं सिर्फ जमींदार के बकाया का आधा भुगतान करने के लिए। खाने के लिए भी अब बस घास पत्ती ही बचे थे, तो फैमिली कमजोर और भूखमरी से त्रस्त हो जाती है। केनी रुक्मणी के तीसरे बेटे मुर्गन के लिए शहर में सर्वेंट की नौकरी लगवा देता है। उधर रुक्मणी का चौथा बेटा राजा चमड़े के कारखाने में बछड़े की खाल चुराने जाता है और पकड़े जाने पर चोरी के इल्जाम में मार दिया जाता है। इसके अलावे भूख का सबसे ज्यादा असर कुटी पर पड़ता है और कुटी का पेट भरने के लिए इरा खुद को बेच देती है और प्रोस्टिट्यूशन अपना लेती है। लेकिन उसकी इन कोशिशों के बावजूद कुटी मर जाता है। अच्छी फसल ने आने में बहुत देर कर दी कि वो रुक्मणी के बेटों को बचा पाए। केनी बहुत लंबे समय के बाद बहुत सारे पैसों के साथ वापस आता है कि वो गांव में एक अस्पताल बनवाएगा और रुक्मणी के पांचवें बेटे सेल्वम को अपने असिस्टेंट के रूप में ट्रेन करेगा। तो जैसा कि केनी ने शुरू से रुक्मणी की काफी हेल्प की, गांव वाले ऐसा सोचते कि केनी और रुक्मणी के बीच कोई इलिसिट रिलेशनशिप है। और दूसरी तरफ कुंथी, जो कि रुक्मणी की पड़ोसन थी और अब प्रोस्टिट्यूट बन चुकी थी, वो ये अफवाह फैला देती है कि जब वो और नाथन यंग थे तब कुंथी के दो बेटों को नाथन ने जन्म दिया, यानी कुंथी के दो बेटों का बाप नाथन है। और कुंथी इस बात से तब तक फायदा उठाती है जब रुक्मणी को सच पता चल गया और उसने नाथन को माफ कर दिया। अब जब नाथन लगभग 50 साल का होने को आया, उसके साथ जमीन पर काम करने के लिए एक भी बेटा नहीं बचा और वो गठिया और दुर्बल कर देने वाली बुखारों से बुरी तरह प्रभावित हुआ। रुक्मणी और ईरा ने नाथन की मदद करने की काफी कोशिश की, पर वो उतनी स्ट्रांग नहीं थी। ईरा का भी एक बच्चा था जो प्रोस्टिट्यूशन से हुआ था और वो एल्बिनो था, यानी एक ऐसा व्यक्ति जिसकी स्किन और बाल बहुत ज्यादा वाइट होते हैं और आंखें हल्की गुलाबी रंग की होती है और ऐसे लोग धूप में नहीं जा सकते।
तो फैमिली को ऑलरेडी बहुत सारे कष्ट थे और सबसे बड़ा लॉस उन्हें तब हुआ जब लैंड एजेंट ने नाथन और रुक्मणी को बताया कि उनकी जमीन कारखाने को बेच दी गई है। और अब तो नाथन बूढ़ा और बीमार हो चुका था, तो कोई भी उन्हें अपनी जमीन पट्टे पर यानी रेंट पर खेती करने नहीं देगा। तो अब नाथन और रुक्मिणी को अपने 30 साल पुराने घर को छोड़कर अपने बेटे मुर्गन के पास जाना पड़ रहा था, जो शहर में काम करता है। और वे ईरा और अपने ग्रैंड चाइल्ड को अपने पांचवें बेटे सेल्वम की देखभाल में छोड़कर जाते हैं। तो वे निकल पड़ते हैं और अपने साथ कुछ बंडल्स ले जाते हैं, जिनमें पैसे, खाने का सामान और उनकी कुछ चीजें थी। नाथन और रुक्मिणी शहर में मुर्गन को खोजने की कोशिश करते हैं और रात को एक मंदिर में रुकते हैं, पर रात में चोर उनके सारे बंडल्स और पैसे चुरा लेते हैं। तब कोढ़ से पीड़ित गली का लड़का, जिसका नाम पुली था, वो उन दोनों की केनी के डॉक्टर फ्रेंड का घर खोजने में मदद करता है। जब वे लोग वहां पहुंचते हैं तो उन्हें पता चलता है कि मुरुगन ने दो साल पहले ही वहां काम करना छोड़ दिया और ज्यादा पैसों के लिए वो अब कलेक्टर के घर पर काम करता है। जब वे लोग वहां जाते हैं तो वहां उन्हें मुरुगन की पत्नी मिलती है और उन्हें बताती है कि मुरुगन ने उसे छोड़ दिया है और उनका पोता यानी मुरुगन का बेटा भूख से पतला हो रखा है और उसका एक और छोटा बच्चा है जो शायद मुरुगन का नहीं है। तब रुक्मणी को लगता है कि गरीबी के कारण बहू की हालत पहले से ही खराब है, अब नाथन और वो उस पर बोझ नहीं बन सकते। तो दोनों जन वापस मंदिर आ जाते हैं, जहां हर रात गरीब बेसहारा लोगों को खाना खिलाया जाता है। रुक्मणी और नाथन को घर की भी याद आती है, पर उनके पास घर लौटने तक के पैसे नहीं थे। रुक्मणी लेटर रीडर के रूप में काम भी करती है, पर इससे बस वो इतने ही पैसे कमा पाती है कि राइस केक्स खरीद सके। पुली उन लोगों को पत्थर की खदान में ले जाता है जहां उन्हें काम के ज्यादा पैसे मिलते हैं। पुली उन्हें पत्थर तोड़ना सिखाता है और अब वे दोनों उस पर आश्रित रहने लगते हैं और अपनी सारी सेविंग्स उसके पास जमा करते हैं। एक शाम रुक्मिणी एक्स्ट्रा खाना और पुली और अपने पोते के लिए खिलौने खरीदती है। उसे आने में देर हो जाती है और उसे लगता है कि नाथन जरूर बहुत गुस्सा होगा।
लेकिन जब वो लौटती है तो देखती है कि नाथन बहुत बुरी तरह से बीमार है और एक सप्ताह तक मानसून की बारिश में भी वो ठंड और बुखार में भी लगातार काम करता है। एक शाम पगार मिलने के बाद रुक्मिणी घर लौटने के लिए गाड़ी करने की सोचती है और जल्दी-जल्दी नाथन के पास जाती है, पर वो नाथन को गली में कीचड़ में बेहोश पड़ा पाती है। कुछ अच्छे स्ट्रेंजर्स उसकी मदद करते हैं और नाथन को मंदिर तक पहुंचाते हैं, जहां रुक्मिणी की बाहों में उसे अपने अच्छे दिनों की याद दिलाते हुए नाथन अपना दम तोड़ देता है। अब नाथन तो मर गया, तो रुक्मिणी पुली से कहती है कि तुम मेरे साथ घर चलो, मैं तुम्हारा इलाज भी करवाऊंगी और वहाँ केनी और सेल्वन भी हमारी मदद करेंगे। अब घर पहुंचकर वो पुली की मुलाकात सेल्वम और ईरा से कराती है कि ये बेटा मैंने और नाथन ने शहर में गोद लिया था। अब अच्छे दिनों की आशा और दया और सहानुभूति दिखाते हुए ईरा पुली के लिए हड़बड़ी में खाना बनाने चली जाती है और सेल्वम भी अपनी माँ से वादा करता है कि हम लोग मिलकर सब कुछ मैनेज कर लेंगे और इस तरह से ये कहानी खत्म हो जाती है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.